श्री गनेशा या नमाहा नमश्कार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आदारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ावाते है वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज् और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहा है दोस्तों ये दिन आपको मिले जुले फल प्रतिपादित करेगा ये दिन बुरा तो बिल्कुल भी नहीं रहेगा लेकिन बहुत से भागिस्थान पर दुरुष्टी डालेंगे तो दिन काफी अच्छा और भागेशाली साबित हो सकता है तीसरा भाव पराक्रम का स्थान कहलाता है तो इस समय में आप पराक्रमी रहोगे जी हाँ जो भी काम हाथ में लोगे उसे आप अच्छे सी निभाओगे इस समय में लगबग हर चेत्र में आपको काम्याभी मिलेगी सुबह से ही आप प्रसन रहोगे फ्रेश रहोगे पॉजिटिव सोच के साथ जीवन में आगे बढ़ोगे व्यापरियों के लिए भी ये समय काफी अच्छा रहेगा व्यापरिय इस दिन खुल कर निवेश कर सकते है ये समय आपके लिए तरकी लेकर आया है तो अच्छे समय का अच्छा लाब जरूर उठाए इस समय में आपकी धार्मिक चीदों की और रुची बढ़ती दिखाए देगी आप धार्मिक रहोगे इस समय में धार्मिक यात्राए भी हो सकती है और घर में कोई धार्मिक कार्य भी संपन हो सकता है दोस्तो इस समय में कुछ लोग आपसे मदद भी मांगने आ सकते है उन्हें सही राह जरूर दिखाए इस समय में आपकी बोली में मिठास रहेगी लोगों को प्रभावित करने में आप काम्याब रहोगे अगर आप राजनीती में है तो आपकी तरक्की काफी तेजी से हो सकती है आप इस वक्त एक अच्छे वक्ता के रूप में नजर आ रहे हो अगर कोई सरकारी काम करना है तो कर लीजे काम सफल होगा समय बिल्कुल सही है किसी नई चीज की खरिदारी करनी है कोई बड़ी खरिदारी करनी है या कोई नया काम शुरू करना है नया बिजनेस शुरू करना है तो इस समय में काफी सुन्दर योग बन रहा है इस समय का फाइदा जरूर उठाए किसी भी चीज की नई शुरुवात इस दिन आप कर सकते हो इस समय में आपका पराक्रम बढ़ेगा, मान बढ़ेगा, प्रतिष्टा बढ़ेगी खेल खुद से सम्मंदित खेतर से जुड़े लोगों के लिए समय काफी अच्छा है और डिफेंस सेक्टर में काम करने वाले लोगों के लिए भी समय बहुती बढ़िया रहेगा प्रमोशन या नया जाप पाने के लिए भी समय आपके लिए अनुकूल रहेगा अगर इस तरह का कोई काम आपको करना है तो प्रयास जरूर करे आप सफल हो सकते है इस समय में यात्रा के भी अच्चे योग बन रहे है अपने बिजनेस या जॉब से सम्मन्दित यात्रा भी इस समय में आपको करने पड़ सकती है यात्रा ये शुब रहेगी सफल रहेगी विदेश यात्रा के योग भी इस समय में पन रहे है विदेश से धन कमाने के मोगे भी मिल सकते है इस दिन आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी और आप शांत और आनंदी जीवन का अनुभव करेंगे तो देखे तो लगबग हर क्षेतर में काम्याभी वसफलता इस दिन आपको मिलते दिखाई दे रही है नोकरी करने वालों के लिए और व्यापरियों के लिए समय हर प्रकार से शुबसावित होगा अगर स्टूडन्स की बात करते हैं तो स्टूडन्स को छोटी मोटी बहारी रुकावटे आ सकती है इस से पढ़ाई थोड़ी दिस्टर्ब हो सकती है जैसे अचानक से महमानगर आ सकते है अचानक आपको कोई नया काम करना पड़ सकता है लेकिन समय काफी अच्छा है अंत में आपकी पढ़ाई मन मुताबिक पुरी जरूर होगी अगर परसनल लाइब के बात करते हैं लव लाइब के बात करते हैं तो लव लाइब के लिए भी ये समय बहतरीन है कोई ऐसा रिष्टा आपके जीवन में बन सकता है जो आपने सोचा तक नहीं होगा जी हाँ जीवन के हर बलका पूरा आनंद उठाने की कोशिश जरूर करें और आपके और आपके अपनों की जीवन को खुशियों से भर दें इस दिन आपका स्वास्तिय बढ़िया रहेगा आपका स्वास्तिय बिल्कुल ठीक रहेगा स्वस्त और मस्त रहोगे इस समय में हरे रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंदर राशी पर अधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगद रशन के तोर पर ले तो ज्यादा अच्छ रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है दोस्तो काफी लोगों को इस तरे की आदत होती है, कही से भी बाहर से आती है, कही भी जूते चपल फेक देते है, कही पर भी उतार देते है कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते है दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चप साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीचे रखेगी इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें, पूरी तरे से साप सुतरा रखें, क्लीन रखें साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है, वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, अ उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती, मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है, तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे, हमारे घर की स्यों सीडिया होती है, उनकी नीची की जगा, हमेशा साप सुत्री रखे, क्लीन रखे, साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी, तो आप इन सामानों को बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में चिड़शेडा हट होती है, और छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है, इस जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है, इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है, दोस्तों एक और खास बात है, हमारे घर में मकडी का अगर जाला है, तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है, ज क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, और अगर आपके घर में मकडी का जाला है, तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है, और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है, द अधा कर रखें तो बहुत अच्छा रहेगा इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीज करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तों कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी त समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना है गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद